हे, आपने ये नहीं सुना तो कुछ भी नहीं सुना। आज हम जानेंगे जोड़ों के दर्द की बेस्ट औषधि के बारे में। देखिए, जोड़ों का दर्द कभी भी किसी को भी हो सकता है, क्योंकि आजकल जिस हिसाब से हम लोगों का लाइफस्टाइल है, ये प्रॉब्लम अब बुज़ुर्गों की नहीं रह गई, ये प्रॉब्लम सबकी हो गई है, चाहे कितनी भी एज क्यों ना हो। जोड़ों की दर्द की समस्या आजकल सभी को रहती है। अगर आप लोग इस समस्या से सच में बचना चाहते हो तो आपको बस अपने किचन में जाकर इस औषधि को फॉलो करना है। आप देखेंगे इस औषधि को फॉलो करने के बाद आपके जोड़ों का दर्द चुटकियों में सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए औषधि के बारे में जानते हैं। देखिए, इस औषधि को बनाने के लिए आपको बस अपने किचन में जाकर मेथी, सौंठ और अजवाइन, इन तीनों का इस्तेमाल करना है, वो भी बराबर मात्रा में। देखिए, मेथी आपके खून को साफ करती है, खून के अंदर जो गंदगी जमा है उसे बाहर करती है, और मेथी का नेचर गर्म होने की वजह से ये आपके ब्लड फ्लो को बढ़ाती है, जिस वजह से ये जोड़ों के दर्द के लिए बहुत अच्छी औषधि है। इसके अलावा हमने यहाँ पर सौंठ का इस्तेमाल किया है, यानी सूखी अदरक का इस्तेमाल किया है। ये सूखी अदरक के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, प्लस ये नेचुरल पेन किलर है, यानी ये दर्द को नेचुरल तरीके से सॉल्व करती है। और आपके जोड़ों में जो सूजन आ गई है, जो आपको बाहर से नज़र नहीं आ रही, लेकिन अंदर से जो सूजन है उसे ठीक करती है। और इस औषधि को बनाने के लिए हमने बराबर मात्रा में अजवाइन ली है। अजवाइन भी आपको इसीलिए डालनी है क्योंकि ये आपकी बॉडी के वात को बैलेंस करती है, वात यानी एयर को बैलेंस करती है। देखिए, आयुर्वेद के अकॉर्डिंग जब भी आपकी बॉडी का वात बिगड़ेगा, आपकी बॉडी में कहीं ना कहीं दर्द लगा रहेगा। तो ये जो उपाय है सिर्फ जोड़ों के दर्द का नहीं है, आपकी बॉडी में आपको कहीं भी दर्द क्यों ना हो, आपको बस ये तीन औषधियों को मिक्स करके इसका पाउडर बनाना है और इसे गुनगुने पानी के साथ लेना है। ऐसा करने से कुछ ही मिनटों के अंदर आपका वो दर्द सॉल्व हो जाएगा। तो ये था हमारा आज का छोटा सा टिप दर्द को ठीक करने के लिए। इसी तरीके की और भी रेमेडी के बारे में जानने के लिए आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। कल किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ आपको फिर से मिलेंगे। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए और हमेशा हेल्दी रहिए।